Bharatiya Janata party O B C मोर्चा का राष्ट्रीय अभियान गांव-गांव चलो घर घर चलो के तहत मोर्चा देश के सभी राज्यों में लगभग एक लाख गांव तक जाएगा और हमारे कार्यकर्ता लगभग एक करोड़ घरों तक संपर्क करेंगे। ये अभियान पार्टी स्थापना दिवस छह अप्रैल से लेकर चौदह अप्रैल तक डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर के जयंती उत्सव तक, बीच में ग्यारह अप्रैल महात्मा ज्योतिबा फुले जयंती महोत्सव दिवस मनाता है। ये तीनों दिवस भी हमारे ओबीसी मोर्चा कार्यकर्ता गांवों में मनाएंगे। और छह अप्रैल हमारा गांव-गांव चलो अभियान हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय जे पी नड्डा जी ने मनेसर हरियाणा प्रदेश से इस शुभारंभ करेंगे। ये अभियान नौ साल के Modi जी के कार्यकाल में ओबीसी समाज को किस तरह मान सम्मान बढ़ाया और ऐतिहासिक महत्वपूर्ण निर्णय जो लिया गया और कई योजना जो गरीब तबके के लिए, ओबीसी समाज के लिए Modi जी ने योजना बनाया और उपलब्ध दिया, ये सभी आम व्यक्ति तक पहुंचाने के लिए ये अभियान हम शुरुआत कर रहे हैं। खास तौर से थोड़े मुद्दे, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा देना ऐतिहासिक निर्णय था, Modi जी का महत्वपूर्ण कदम उठाया था। Congress, वामपंथी, अनेक अन्य दल विरोध करने के बावजूद भी ये दंतहीन एक आयोग को मजबूत आयोग बनाकर पिछड़ा वर्ग समाज का जो भी आरक्षण के मुद्दे और जो भी मसले हैं उस हल करने के लिए ये पहली एक साहसपूर्ण निर्णय लिया गया। उतना ही नहीं, पहली बार पचहत्तर साल के आज़ादी के अंदर सत्ताईस ओबीसी समाज के कार्यकर्ताओं को केंद्र मंत्रिमंडल में भागीदारी बनाकर किस तरह उनका मान सम्मान गौरव बढ़ाया, इसके पहले कभी ये मुमकिन नहीं था। Modi जी के नेतृत्व में लगभग पच्चीस राज्यों में से सत्ताईस ओबीसी समाज के नेताओं को मंत्री बनाया गया था। पहली बार गत वर्ष सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण अच्छा शिक्षा प्राप्त करने के लिए ओबीसी समाज के बच्चों को केंद्रीय विद्यालयों में नवोदय पाठशाला, सैनिक स्कूल, पहली बार सैनिक स्कूल और न्याय विश्वविद्यालय, अन्य विद्या संस्थाओं में आरक्षण देने से लाखों संख्या में आज हमारे ओबीसी समाज के आज लाभान्वित हुए हमारे बच्चे। और महत्वपूर्ण निर्णय नीट के माध्यम से होने वाले ऑल इंडिया लेवल पे परीक्षाओं में एम बी बी एस और एम डी में भी पहली बार सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण देने से लगभग साढ़े चार हजार छात्रों और छात्रों को ये मौका मिला, डॉक्टर बनने का लायक बन गए। अब उम्मीद कर सकते हैं पिछड़ा वर्ग समाज से एक बच्चा अगर डॉक्टर बन गया या सैनिक स्कूल के माध्यम से अच्छा शिक्षा शिक्षा प्राप्त करने के बाद या कैप्टन या जनरल बनने से ओबीसी समाज के परिवार के अंदर जीवन स्तर किस तरह बदलेगा। ऐसे निर्णय इतने लिया गया। केंद्रीय विश्वविद्यालय में लगभग पैंतालीस विश्वविद्यालय केंद्र में पचहत्तर साल के आज़ादी के अंदर चाहे नौ या दस प्रोफेसर्स और असिस्टेंट प्रोफेसर ओबीसी समाज के इससे ज़्यादा न बन सके। Modi जी ने, हम ओबीसी मोर्चा नेता के नाते Modi जी के दृष्टि में जब लाए, तुरंत आदेश दिया गया हमारे एच आर डी मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जी से, जितने भी लग हजारों संख्या में backlog post S C S T B C के not found suitable के नाम पर किस तरह वो टाल देते थे। एक साल के अंदर पूरा बैकलॉग पोस्ट भर्ती होना चाहिए, हर तीन महीने मुझे निवेदन देना चाहिए। ये Modi जी प्रधानमंत्री जी का आदेश से लगभग मुझे ये पाँच छः महीने के अंदर पता चला, लगभग तीन चार हजार आज हमारे ओबीसी समाज के प्रोफेसर्स, असिस्टेंट प्रोफेसर बन चुके हैं। इस तरह अन्य निर्णय जो लिया गया Modi जी, मछुआरों के लिए अलग मंत्रालय, क्योंकि समुद्र के तीर पर मछुआरे हमारे जो जिंदगी बीतते हैं, और उनके लिए अलग मंत्रालय, पहली बार अलग बजट प्रावधान दिया गया। उतना ही नहीं, Modi जी का संकल्प है हमारे जो भी नौजवान बच्चे पढ़े लिखे हैं, सिर्फ रोजगार मांगने वाले व्यक्ति नहीं बनना चाहिए, रोजगार देने वाला संस्था होना चाहिए उस माध्यम से। और beloved Prime Minister Modi ji never wanted any youth of this country, more particularly from the downtrodden sections, let him not become a job creator, rather he become a job, let him not become a job seeker, rather he become a job creator. रोजगार मांगने वाला व्यक्ति नहीं, रोजगार देने वाला संस्था बनना चाहिए, अच्छा उद्योगपति बनना चाहिए। इस तरह उस माध्यम से प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के नाम पर हमारे मछुआरों के लिए बीस हजार करोड़ का राशि अलग बजट प्रावधान दिया गया। प्रधानमंत्री वेंचर कैपिटल फंड के नाम पर एक उद्योगपति बनाने के लिए दो हज़ार अठारह से सिर्फ एस सी एस टी के लिए जो प्रावधान था, वो बी सी समाज के हमारे युवाओं के लिए भी वेंचर कैपिटल फंड अलग बजट क्रिया करके और उसको किस तरह एक पारिश्रामिकवेत्ता बनाने के लिए प्रयास किया गया। और इस बजट में महत्वपूर्ण निर्णय प्रधानमंत्री विकास के नाम पर विश्वकर्मा, जो भी शिल्पकार है, हस्तकलार है, सुनार है, ऐसे लगभग छोटे छोटे एक सौ चालीस जातियां, उनके लिए अलग आज इस बजट में प्रावधान दिया गया कि एम एस एम ई से अनुसंधान किया गया, माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्रेन्योर्स के नाते उनको अलग स्किल ट्रेनिंग दिया जाएगा, उसके लिए अलग फंडिंग किया जाएगा, उसके बाद उनको क्रेडिट और मार्केटिंग फैसिलिटी भी दिया जाएगा। इस तरह जितने भी क्लस्टर बनेंगे ओबीसी विश्वकर्मा के समाज के लोग, लगभग देश भर में एक सौ चालीस जातियां ऐसे ऐसे। इस तरह ये मुद्दे को लेते हुए लोगों के बीच में जाना चाहते हैं। इसके साथ ही साथ हम हर गांव में हम तुलना करना चाहते हैं। नौ साल के अंदर Modi जी ने किया, ये साठ साल के अंदर जो Congress हुकूमत में थी, क्यों हमेशा ये ओबीसी के विरोधी थे, किस तरह ओबीसी को धोखा दिया जा रहा था। प्रधानमंत्री नेहरू जी से लेकर जब काका कलेकर कमीशन गठित हुआ, निवेदन दिया, उसका सिफारिश अमल तक छोड़ो, कम से कम सदन में चर्चा तक नहीं किया। सत्रह साल प्रधानमंत्री के नाते नेहरू जी थे और बाद में इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी, तभी भी मुमकिन नहीं हुआ। बाद में जब मंडल कमीशन गैर Congress सरकार जब बनी थी तभी लागू किया गया सत्ताईस प्रतिशत केंद्र सरकारियों में, केंद्र विद्या संस्था में। इस तरह और जो भी ओबीसी समाज के नाम पर जो दल बनाए, हमारे क्षेत्रीय दल ओबीसी समाज के हित के नाते, मगर अपने परिवार के हित के लिए काम किया, मगर ओबीसी समाज के लिए नहीं। अपने परिवार के सदस्यों को राजनीति में हिस्सा दिए, मगर ओबीसी समाज अन्य जातियों को कभी उसमें भागीदार नहीं बनाए। Modi जी अकेला ही इस तरह सत्ताईस लोगों को मंत्रिमंडल में आज भारतीय जनता पार्टी आदरणीय अध्यक्ष जे पी नड्डा जी के नेतृत्व में पार्टी और सरकार Modi जी के नेतृत्व में इतना बड़ा दायित्व ओबीसी समाज के कार्यकर्ता, नेता और समाज के लोगों को आज महत्व दिया जा रहा। इन मुद्दों को लेकर हम ये गांव-गांव चलो, घर-घर चलो अभियान चलाएंगे। इसके साथ ही इस बीच में जो Rahul Gandhi जी का बयान जो ओबीसी समाज के और व्यक्तिगत रूप से Modi जी को बार बार उनके जाति के नाम पर टिप्पणी देना, उनके जाति के नाम पर आपत्तिजनक शब्द अपशब्द उपयोग करना, ये Congress नेताओं को, Rahul Gandhi नेहरू फैमिली को ये हालत पड़ेगी। इसलिए हम ये अभियान के अंदर इन मुद्दों के साथ Rahul Gandhi और Congress नेताओं को माफी मांगने का डिमांड भी लोगों के बीच में लेते हुए हर गांव में चौपाल के पास संवाद करेंगे लोगों के साथ, किस तरह Congress और भारतीय जनता पार्टी और नेहरू से लेकर Congress और Modi जी ने और किस तरह ओबीसी समाज को मान्यता दिया गया, ये भी हम जरूर तुलना करेंगे। आने वाले आगामी चुनाव में ओबीसी मोर्चा राष्ट्रीय स्तर पर जो ओबीसी मोर्चा गठित हुआ, सक्रिय जो भूमिका निभा रही भारतीय जनता पार्टी के अंदर, जरूर ओबीसी समाज का समर्थन पाते हुए तीसरी बार Modi जी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए और गैर BJP शासित राज्यों में भी ओबीसी समाज का समर्थन प्राप्त करते हुए हम सत्ता में आएंगे, डबल इंजन सरकार बनाएंगे। क्योंकि आज Congress के नेता खासतौर से Rahul Gandhi प्रधानमंत्री एक गरीब परिवार से और जो अति पिछड़ा वर्ग समाज से आए हुए लोकतंत्र के माध्यम से देश भर के लोगों का दिल जीतकर दोबारा प्रधानमंत्री बनने से और तीसरा बार प्रधानमंत्री बनने का जो माहौल बन गया देश के अंदर, ये न सहते हुए किस तरह उनके जाति के ऊपर टिप्पणी दिया जा रहा, ये भी लोगों को हम जागरूक करेंगे। इस तरह भारतीय जनता पार्टी ओबीसी मोर्चा सक्रिय रूप से आने वाले दिनों में आगामी चुनाव में भी भूमिका निभाएगा।